नमस्ते, welcome to my YouTube channel emon kalyan। आज हम <clears throat> एक बहुत ही दुखद घटना के बारे में बात करने वाले हैं। आप लोग सभी अभी जानते होंगे कि sushant Singh rajput, जो M S Dhoni the untold story movie के हीरो थे, उसकी अचानक डेथ हो गई, जिसकी वजह आप सब लोग को मालूम है, उसने खुदकुशी कर ली। उसने जब खुदकुशी कर ली, उसके बहुत सारे वजह हो सकती है, उसके बारे में हम बात नहीं करने वाले हैं। तो उसके खुदकुशी के बाद एक शब्द, एक वर्ड जो बहुत ही चर्चे में है, वो है nepotism. ये nepotism क्या है, इसके बारे में हम बात करने वाले हैं। Nepotism का मतलब है भाई भतीजावाद, मतलब अपने रिश्ते के गलत फायदे उठाना। मतलब कि आपकी आ, कोई पॉलिटिशियन है, वो अपने बेटे को या अपने रिश्तेदारों को अपनी पावर अपनी पावर यूज करके उसको कोई भी जॉब दिला देती है जिस जॉब का वो हकदार नहीं होती। इस, इस ये एक उदाहरण है। इस तरह की बातें को nepotism कहते हैं। हम अगर पॉलिटिक्स के बारे में सोचते हैं तो हमारे दिमाग में आ जाता है कि एक सफ़ेद कपड़ा पहनता हुआ, कुर्ता पायजामा पहनता हुआ एक, एक व्यक्ति की आ, सभी हमारे मन में आ जाता है। लेकिन पॉलिटिक्स हर जगह चलता है, जैसे कि बॉलीवुड में पॉलिटिक्स, बॉलीवुड में भी पॉलिटिक्स चलता है। Sushant Singh Rajput जो एक बेहतरीन एक्टर थे, उसने ऐसी डिसीजन क्यों ली, इसके वजह क्या हो सकती है? इसके वजह बहुत सारे हो सकती है, उसके उसके बारे में हम नहीं जानते हैं, लेकिन एक वजह nepotism भी है। स्टार किड्स, जो स्टार किड्स होते हैं, जैसे अनन्या पांडे होते हैं, आलिया भट्ट, ऐसे कोई स्टार किड्स बिना कुछ किए ही उसको ब्रेक मिल जाता है, उसके फिल्म भी धड़ाधड़ चलते जाता है। लेकिन जो लेकिन जो आदमी, जो एक्टर या एक्ट्रेस बहुत कोशिश करके भी ब्रेक नहीं पा सकते, अगर ब्रेक मिल भी गया तो उसे सक्सेस नहीं मिल सक, मिलती है जितना उसकी जित, जितना सक्सेस की वो हकदार है। गली बॉय जैसे वाहियात फिल्म को इतने सारे अवार्ड मिल गए, लेकिन चुन चिड़िया, छिछोरे जैसी जो अच्छी अच्छी फिल्म थी उसको एक भी अवार्ड नहीं मिला। एम एस धोनी फिल्म के लिए जो किरदार उसने निभाया था उसके लिए क्या एक अवार्ड नहीं मिलना चाहिए था? इससे क्या आ, इसका मतलब क्या है? बॉलीवुड में जो भी अवार्ड शो होती है वो कोई मतलब का नहीं होता। पैसे डालो, अवार्ड ले जाओ। अच्छे एक्टर की कोई कदर ही नहीं है वहां पे।
बॉलीवुड एक ऐसी जगह है जहां लोग सपने लेकर जाते हैं, बहुत सारे सपने दिखाता है बॉलीवुड, सपने लेकर जाते हैं, लेकिन वो सपने से जो जब वो वो सपने से मुकर जाते हैं, वो सपने उसे दुसपने लग, लगने लगता है, तब खुद ही अपनी ज़िंदगी का दुश्मन बन जाता है। Sushant Singh Rajput पहले नहीं है, उसके पहले भी बहुत कुछ, बहुत लोग ऐसे, ऐसा हुआ था वो लोगों के साथ। इसके लिए आशा करता हूँ कि यही लास्ट हो, आगे ऐसा नहीं हो। लेकिन फिर भी <clears throat> nepotism के अलावा एक और चीज़ है, वो है मीडिया। मीडिया एक ऐसी चीज़ है आजकल जो सिर्फ ऐसे ऐसे टॉपिक पे न्यूज़ बनाना है ना, क्या बोलो, किसने पहली बार कपड़ा धोआ है, किसने के पहली बार बर्तन साफ किया है, किसका बच्चा कहाँ पे पट्टी करता है, ये सब भी न्यूज़ में आता है स्टार किड्स की। लेकिन जो अच्छा है, जिसका टैलेंट के बारे में कोई न्यूज़ ही नहीं आता है। ये क्या है भाई लोग, सिर्फ टीआरपी के लिए इतना क्या बताएं। और तीसरा तीसरा जो रीजन है, जो सिर्फ Sushant Singh Rajput ही नहीं, ऐसे बहुत बहुत सारे बॉलीवुड एक्टर एक्ट्रेस को डिप्रेशन में डाल देती है, वो है हम हम सब हम सब पब्लिक। ये nepotism आजकल सारे जहां पे चलता है, ये नहीं कि ओनली बॉलीवुड पे, किसी भी फिल्म इंडस्ट्री पे या किसी भी इंडस्ट्री पे, किसी भी जगह पे nepotism चलता है। जिसका पावर होता है उसी के साथ सब कुछ होता है। बाकी खाली टैलेंट लेके कोई आगे नहीं बढ़ सकता आजकल की दुनिया में। आगे बढ़ने के लिए डट के रहना होगा, अपने हिम्मत जुटाए रखना होगा। फिर भी एक बात है, ऐसे कहने को अच्छा होता है, किसी को डिप्रेशन हो तो उसको ये बोलना एकदम इजी होता है कि टेंशन मत लेना, ये वो ये वो, वैसे एडवाइस देना आसान होता है। लेकिन जो डिप्रेशन में होता है सिर्फ उसी को पता होता है कि डिप्रेशन क्या चीज़ होता है, वो कैसे किसी की जान ले सकता है। जो खुद कोई एक बात नहीं सुन सकता, किसी का बुरा, किसी ने एक बात बुरी कह दी तो वो सुन नहीं सकता, वो भी डिप्रेशन पे, डिप्रेशन में मर जाने वाले लोगों को, अभी Sushant Singh Rajput को बहुत ने अभी अभी कुछ कुछ वीडियो बना डाला है, कुछ टिकटॉक बना डाला है। ये क्या है भाई, किसी की मौत पे इतना इतना क्या बताऊं। एक बंदे ने तो टिकटॉक में डाल ही दिया मौत के दस मिनट या कुछ देर बाद।
कि Sushant Singh Rajput की मौत की असलियत जानने के लिए मुझे फॉलो कीजिए। दस मिनट बाद मैं उसकी सच्चाई बता दूँगा। वो साला कोई सीबीआई वीबीआई का ऑफिसर है क्या? थोड़ा सा लाइक व्यूज पाने के लिए ऐसा कुछ नहीं करना चाहिए। अब आप लोग भी बोलोगे कि तू भी व्यूज के लिए ये सब करता है, लेकिन नहीं भाई, मैं अगर व्यूज के लिए ये video बनाता तो मैं कल ही बना डालता, कल या परसों ही बनाता। मैं आप सब लोगों का नौटंकी देख चुका हूँ, इतना नौटंकी भाई। अभी जो फिल्म इंडस्ट्री के लोग या कोई और लोग Sushant Singh Rajput के बारे में आर आई पी लिखता है, उसके लिए दुखद दुखद मैसेज लिखता है, ट्वीट करता है, वो अगर पहले ये उसको ज़्यादा उसको एनकरेज करता होता तो ऐसा ऐसा सब नहीं होता। ये सिर्फ Sushant Singh Rajput की ही नहीं, हम सभी के लाइफ में ऐसा ही होता है। आप जब कुछ करने की कोशिश करते हो, कुछ अच्छा करते हो, आपके आपके पास बीच में टैलेंट है, तो आपको कोई एनकरेज नहीं करता, कोई आपको प्रोत्साहन नहीं देता कि आप आगे बढ़ो, आप ये करो वो करो। लेकिन आप जब मर जाते हैं तो सभी बोलते हैं वो लड़का अच्छा था, उसने अच्छा किया था, ऐसा किया था। क्या है ये सब? इसको बदलना होगा हम लोग, नहीं तो ऐसे कोई सारे Sushant Singh Rajput आ जाएँगे, चले जाएँगे, बहुत सारे बहुत सारे टैलेंटेड लोग ऐसे चले जाएँगे। सुधर जाओ, सुधर जाओ, सब लोग सुधर जाओ कि किसी के मौत का फायदा मत उठाओ, अपने व्यूज के लिए, लाइक्स के लिए ये सब मत करो। मूड ही खराब हो गया, क्या बताऊं। हम पब्लिक भी कितना घटिया है ना, हम ऑडियंस भी। दबंग टू, रेस फोर, रेस, ऐसे बकवास फिल्म को हम 200-300 करोड़ कमा के देता है, इतना हम उसको देखते हैं। लेकिन चोन चिड़िया जो एक बहुत ही अच्छी टॉपिक पर बनाया था, जो यूथ को बहुत एनकरेज करता था, वो फिल्म को सिर्फ 2-3 करोड़। क्या है? हम अच्छे फिल्म देखना नहीं जानते या सब हम सब भी सिर्फ प्रमोशन पे, प्रमोशन जिसका अच्छा होता है सिर्फ उसे ही देख लेता है। जो बाहर दिखता है, जो दिखता है वही बिकता है, लेकिन जो अच्छा होता है वो हम देख नहीं पाते। यही गलती है। Sushant Singh Rajput जो एक अपनी पढ़ाई की लाइफ में रैंक होल्डर था, वो दिमाग के कमजोर नहीं हो सकता है। उसको डिप्रेशन ने मारा दिया।
इसलिए मेरे प्यारे भाई और बहनों, डिप्रेशन को अपनी काबू करना सीखिए। अपने लाइफ में जो भी हो होने दीजिए, एक दिन तो अच्छा दिन आएगा। अपने बुरे दिन को अच्छे करने के लिए जितना हो सके कोशिश करिए। अगर ना हुआ तो ठीक है, भगवान ने हमको ऐसे ही रखना चाहिए, तो भगवान की मर्जी जो भी हो ऐसे ही होने दीजिए, जो भी हो अच्छा होगा, ऐसे सोच के रहने दीजिए। क्या बताऊं, एकदम अच्छा नहीं लग रहा है। आप लोगों के ये youtuber और टिकटॉक वाले के नौटंकी देखकर मुझे अच्छा नहीं लग रहा है, इसलिए ये video बना डाला। कहीं गलत बोला है तो माफ करना भाई। लास्ट में यही कहूँगा कि आप लोग सब स्वस्थ रहिए, हेल्दी रहिए, stay safe, stay healthy. मेरे channel को ज़रूर subscribe कर दीजिए ताकि मेरी हर एक video की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको ही मिल जाए, मेरी हर एक video सबसे पहले आप ही देख पाए। और <clears throat> side में रहे बेल आइकन का भी दबा दीजिए। धन्यवाद। जय असम, भारत माता की जय।